हेलो स्टूडेंट्स आज से हम अपनी रिमजिम पुस्तक स्टार्ट करने जा रहे हैं तो उसके विशे में आपको यही कहना चाहूंगी कि जैसे मैं इस पार्ट को बढ़ाती हूं तो उसको ध्यान से सुने और उसी के अधार पर आपको अगले दिन इसकी पीडियेफ एवेल पर उसके प्रशन उथ्तर नोट होंगे और उसे अपनी note-book में write करेंगे और चलते हैं अपने पार्ट पहले की तरफ हमारा पहला पार्ट है कविता मन के भुले भाले बादल तो इसमें क्या है बादलों के बारे में बताया गया है तो जबर जबर बालों वाले गुबारे से गालों वाले लगे दोडने आसमान में जूम जूम कर काले बादल, इसमें बादलों को कहा गया है कि ऐसे लगती है जैसे बालों के गुच्छों से भरा हुआ बादल और गुबारे जैसे गालों वाला और आसमान में जैसे जूम जूम कर कले बादल आसमान में दोड लगा रहे हैं और अगले पैरा में हैं कुछ जोकर से तोंद फुलाएं और कुछ अपनी तोंद फुलाकर बाहर की तरफ निकले हुए लगते हैं और कुछ हाती की सूंट जैसे और कुछ मानो ऐसे लगते हैं जैसे उंट ने अपनी कुपड निकालकर चल दिया हो और कुछ परियों के पंक फिलाकर जैसे लग रहे हैं आपस में टकराते रह रहे हैं शेरों के मतवाले बादल, मतलब आपस में इस तरहें से टकराते हैं कि जैसे कोई शेरों जैसे मतवाली चाल में चल रहे हों, कुछ तो लगते तूफानी, कुछ रह रहे कर शैतानी, कुछ अपने थैलों के चुपके जर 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 बरसाते पानी, नहीं किसी की सुनते कुछ भी डोलक डोलब जाते बादल इन में बादलों को ऐसे का गया है कि जैसे ऐसे लगता है ये बादल गिर गिर कर इस तरीके से आ रहे हैं जैसे कोई अपने साथ तुफवान ला रहे हो और ये ठहर ठहर कर कुछ शैतानी करने की कोशिश कर रहे हैं और कुछ बादल ऐसे लग रहे हैं जैसे अपने साथ एक पानी से बढ़ा हुआ बरसाथ से बढ़ा हुआ ठैला लेकर अपने साथ चल दी हैं और बरसात की जरजर से उसकी बूंदें टपकानी शुरू कर दी हैं और नहीं किसी की सुनते कुछ भी इसमें ऐसे लगता है कि ये बादल अपनी मन माननी करने के लिए चल दी हैं ये किसी की भी नहीं सुनते और कुछ बादलों की आवाजों से ऐसे लगता है जैसे कोई डोल बजा रहा हो और इसके next page पे है रह रह कर छत पर आ जाते फिर चुप के उपर उड़ जाते मतलब ऐसे लगता है कि कुछ थोड़ी थोड़ी दूरी में रुक रुक कर यह है चुप चाप से छत पर मंड़ रहे हैं और कुछ धीरे से उपर की तरफ उड़ जाते हैं और कभी कभी यह जिद्धी मनकर नदी नालों में बाड़ सी ला देते हैं मतलब बरस कर इतना पानी ला देते हैं कि नदी नालों में बाड़ सी आ जाती है फिर भी लगते बहुत भले मनके बोले बादल तो इसमें कभी कहता है कि इसमें ऐसे लगता है कि जैसे यह बहुत ही भोले वाले हैं फिर भी यह मासूम से दिखाई देते हैं और इसके नेक्स पेज पे है रह रहकर छत पर आ जाते फिर चुप के उपर उड़ जाते मतलब ऐसे लगता है कि कुछ थोड़ी थोड़ी दूरी में रुक रुक कर यह चुप चाप से छत पर मंडरा रहे हैं और कुछ धीरे से उपर की तरफ उड़ जाते हैं और कभी कभी यह जिद्धी मनकर नदी नालों में बाड़ सी ला देते हैं मतलब बरस कर इतना पानी ला देते हैं कि नदी नालों में बाड़ सी आ जाती है फिर भी लगते बहुत भले मनके बोले बादल तो इसमें कभी कभी कहता है कि इसमें ऐसे लगता है कि जैसे यह बह पूले वाले हैं फिर भी ये मासूम से दिखाई देते हैं